हेलो तो स्वागत है आप सबका teams4win के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले हैं आज के लिए जो डिसाइडर मैच रहेगा India vs Australia का, कैसे कुछ इस मैच के रिलेटेड प्रेडिक्शंस रहने वाली है। पहला मैच आपने देखा इंडिया के फेवर में था, बिल्कुल एकदम कंप्लीटली उनका डोमिनेशन था। सेकंड मैच में इंडिया कहीं तक भी मैच में नहीं थी, पूरा एकदम ऑस्ट्रेलिया के फेवर में गया। बट अब तीसरे मैच में क्या होगा, कौन से प्लेयर चलेंगे, आज स्टार्क वापस अच्छा कर सकता है क्या, रोहित शर्मा, विराट कोहली, स्टीवन स्मिथ, कौन रन बनाएगा, ऑलराउंडर सेक्शन से कौन परफॉर्म करने वाला है, तो सब चीज़ें करने वाले हैं डिस्कस। तो वीडियो को आपको आखिर तक देखना है, आखिर तक देखोगे एकदम पूरा फ़ायदा मिलेगा। और आगे आपके लिए गिव अवेज भी है इस वीडियो में, तो ध्यान से देखते रहना। स्किप करते हो तो गिव अवे भी स्किप कर दोगे, काम की इन्फॉर्मेशन भी स्किप कर दोगे, ठीक है। तो वैसा बिल्कुल नहीं करना है, पूरा वीडियो आखिर तक देखना है, तभी आप एक बेहतर जो एक स्मॉल की team है ना वो बना पाओगे। और साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए, लाइक आपको पता है कर देना है। 5000 लाइक्स का इस वीडियो में जो है टारगेट रखते हैं, I hope आप कंप्लीट करा दोगे, तो जल्दी से करा देना, ठीक है, क्योंकि यही एक चीज़ मोटिवेशन देती है। आप लोग लाइक कर देते हो, आप लोग कमेंट्स कर देते हो, बस यहीं से मोटिवेशन मिल जाता है आगे के मैचेस कवर करने का और आपके लिए ज़बरदस्त एनालिसिस लाने का। बाकी आप चैनल पर नए हो, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन करना, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। सभी जो टीम्स है, अपडेट्स है, गिव अवेज है, वो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाता है, तो मिस बिल्कुल नहीं करनी है। Telegram Channel भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जाके जल्दी से ज्वाइन कर लेना। बात करते हैं देखो अपने मैच की, तो 1:30 रहेगी इस मैच की headline. MA Chidambaram Stadium Chennai में जो मैच है खेला जाएगा। अब अगर मैं इस ग्राउंड की बात करूँ तो भाई यहाँ पर भी ना बहुत ज़्यादा मैचेस देखो खेले गए नहीं है। इक्कीस मैचेस खेले गए, बैटिंग फर्स्ट ने तेरह विन किए, बैटिंग सेकंड ने यहाँ पर आठ मैचेस विन किए। एवरेज स्कोर बहुत ज़्यादा नहीं है। बट एक चीज़ बता दूं कि भाई पिछले दस सालों में ना यहाँ पर सिर्फ चार मैच अब तक ओडीआई की खेले गए हैं। जो एक हुआ था अभी 2019 में फिफ्टींथ ऑफ दिसंबर, ठीक है, जहाँ पर अगर मैं बात करूँ इंडिया ने बनाए थे भाई 280 के आसपास यहाँ से रन्स वो बनाते हुए दिखे थे, 287 टू प्रेसाइज उन्होंने रन्स बनाए थे। वेस्ट इंडीज़ ने बनाए 291, बड़ी इजीली जो है टारगेट को चेज कर दिया। नौ विकेट पेसर्स के थे, स्पिन को एक भी जो है विकेट इस ग्राउंड पर नहीं मिला। अब देखो चार मैच के बाद मैं आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ भी बताऊंगा। सेवनटीन ऑफ सितंबर 2017 को मैच हुआ, इंडिया दो सौ इक्यासी बनाए, ऑस्ट्रेलिया को 21 ओवर में ना 164 बनाने थे क्योंकि बारिश आ गई थी उस मैच में, तो ऑस्ट्रेलिया को 21 ओवर 164 बनाने थे, वो बना पाए सिर्फ 137। इंडिया इस मैच को भी विन कर गए, 10 विकेट पेसर के थे, 6 विकेट इस मैच में स्पिनर को मिले थे। अब 22 अक्टूबर 2015 को मैच हुआ था, इंडिया ने 299 बनाए, साउथ अफ्रीका को चेज नहीं करने दिया, 11 विकेट यहाँ से पेसर्स के थे, 4 विकेट स्पिनर्स के थे। 30 दिसंबर 2012 को मैच हुआ इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के बीच में। मेरे को नहीं लगता कि भाई किसी को भी ना ये मैच भूला होगा, जिसमें जुनैद खान ने शुरुआत में ही वीरेंद्र सहवाग ऐसे प्लेयर्स को आउट कर दिया था और फिर धोनी ने आकर उस मैच में 113 रन बनाए। तो और भाई के सामने जब ये मैच लिखा तो एकदम विजुअल्स आगे आ गए थे उस मैच के, क्योंकि वो पूरा मैच लाइव देखा था। बाकी आ, पाकिस्तान ने 228 बनाए थे उस मैच में, आ, पेसर्स के थे 9 विकेट, स्पिनर्स के था 1 विकेट। अब देखो पिछले चार मैच से ना और सिर्फ एक ये मैच अलग है जहां पर कि इंडिया के जो स्पिनर्स हैं उन्होंने विकेट नहीं लिए, ठीक है। अदरवाइज आप यहाँ देखते हो आ, भाई यहाँ तो चलो किसी को भी विकेट मिला नहीं है सच, वेस्ट इंडीज़ पूरा ही डोमिनेट कर गई थी। बट आप इन दो मैचेस में देखोगे ऑस्ट्रेलिया को स्पिनर को सिर्फ एक विकेट मिला, इंडिया के स्पिनर्स को मिले पाँच विकेट। 2015 में मैच हुआ, साउथ अफ्रीका के स्पिनर्स को एक भी विकेट नहीं मिला, बट अगर इंडिया के स्पिनर्स की बात की जाए तो उनको मिले भाई यहाँ से चार विकेट, ठीक है। तो इंडिया के स्पिनर्स ज़्यादा बेहतर रहते हैं दूसरी टीम के स्पिनर्स से, उनको विकेट नहीं मिलते, बट इंडियन स्पिनर्स को मिलते हैं, जैसे कुलदीप यादव, चहल, अक्षर पटेल, ये उस टाइम खेले हुए थे। ओवरऑल विकेट्स की बात करें पिछले चार मैचेस में ग्यारह विकेट स्पिनर के, उनतालीस विकेट पेसर्स के। थोड़ा पेसर को ज़्यादा मदद रहती है, उनको ज़्यादा विकेट मिलते हैं यहाँ पर। शुरुआती ओवर्स में थोड़ी आई थिंक बैटिंग फिर से यहाँ पर डिफिकल्ट जो होने वाली है, तो ये बस ध्यान में रखना। आ, बाकी दो विकेट स्पिनर के फर्स्ट इनिंग में, नौ विकेट स्पिनर्स के सेकंड इनिंग में, पेसर्स के फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा विकेट है पच्चीस और सेकंड इनिंग में पेसर्स के मात्र यहाँ से फोर्टीन विकेट्स है। अब आते हैं सीधा प्लेइंग इलेवन पर, बट उससे पहले आपके लिए गिव अवे भी है। तो इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया जैसा बड़ा मैच है, साथ ही साथ डिसाइडर मैच भी है, तो उतना ही बड़ा आपके लिए गिव अवे। तो एक लाख रुपए आपके पास में फ्री में जीतने का मौका रहेगा, जीरो एंट्री फीस के साथ में ये कॉन्टेस्ट चल रहा है, सिर्फ एक्सक्लूसिवली TEAMS4WIN यूजर्स के लिए। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से जाओ वहाँ पर, ठीक है, उसमें Vision 11 का लिंक मैंने डाला हुआ है, डाउनलोड करो। Refer Code में आपको TEAMS4WIN डालना है, जिससे कि आप ये वाला एक तो गिव अवे ज्वाइन कर पाओ। आगे आपको पता है आईपीएल एंड सब चीज़ें आने वाली है, तो और भी बड़े गिव अवेज आपके लिए वहीं पर आएंगे। और भी काफ़ी सारे फ़ायदे हैं, जैसे लोएस्ट एंट्री फीस है एंड रैंक क्लैश अगर आपकी होती है, सबको काफ़ी दिक्कत होती है वो, uh, तो उसके लिए भी आपके पास वहाँ पे एक बढ़िया चीज़ है। फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग आप वहाँ पर खेल सकते हो, बैटिंग बॉलिंग फैंटेसी, तो बहुत सारी चीज़ें आप जब जाओगे तो आपको पता चलेगा। बाकी एक और चीज़ है कि आपके लिए यहाँ पर ना इस मैच में पच्चीस लाख रुपए की एक मेगा ग्रैंड लीग भी है, जिसमें कि कंपटीशन आपको पता है यहाँ पर Vision 11 है, तो भाई कंपटीशन तो कम रहेगा, एंट्री फीस भी कम है इस मेगा ग्रैंड लीग की, जिसमें आप बड़ा अमाउंट जीत सकते हो छोटा सा इन्वेस्ट करके, आ, मतलब कम एंट्री फीस के साथ में। तो जल्दी से जाके ये भी ज्वाइन कर लेना, कहीं गिव अवे और मेगा ग्रैंड लीग दोनों फुल हो जाए आपके जाने से पहले, ठीक है, क्योंकि मैच शाम को नहीं है, वन थर्टी है, तो जल्दी जाके ज्वाइन कर लो। बाकी बात करें देखो अपनी इंडिया की तरफ से प्लेइंग इलेवन की, अब लगता नहीं कि इंडिया कोई भी चेंज जो है करना चाहिए यहाँ से, क्योंकि भाई पूरी team ने कुछ नहीं किया पिछले मैच में ना। शुभमन गिल ने मात्र बनाए थे जीरो, रोहित शर्मा ने बनाए उस मैच में तेरह, Virat Kohli highest run scorer थे इकतीस रन के साथ में। सूर्य कुमार यादव के बारे में मैं क्या ही बोलूँ, बाकी दो मैचेस हुए दोनों में एक एक बॉल पर ये आउट हो चुके हैं। चांस है कि सूर्य कुमार यादव की जगह पर ना यहाँ पर ईशान किशन को खिला लिया जाए, भाई कम से कम बारह तेरह रन तो बना रहा था। यहाँ सूर्य कुमार यादव ने फिलहाल तो दो मैच में कुछ भी नहीं किया। के एल राहुल की बात की जाए नौ रन थे, हार्दिक पांड्या उस मैच में एक रन विकेटलेस रहे थे, रविंद्र जडेजा ने सोलह रन बनाए थे, बॉलिंग उनसे नहीं कराई गई क्योंकि टारगेट इतना छोटा था, ऑस्ट्रेलिया ने पलक झपकते उस टारगेट को चेज कर दिया था। बाकी अक्षर पटेल ने उनतीस रन बनाए। देखो अक्षर पटेल का ना यही फ़ायदा है यहाँ पर, कि ये रन बना देता है। अभी के लिए बैटिंग ना काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गई अक्षर पटेल की, जिस वजह से आपको अक्षर पटेल बीच बीच में रन वगैरह जो है बनाता हुआ दिख जाएगा। बाकी बॉलिंग अभी तक ओडीआई में उतनी इंप्रेसिव नहीं रही है, बट कहीं ना कहीं आज के लिए चांस है कि अगर सेकंड इनिंग में बॉलिंग करते हैं तो हो सकता है एक से दो विकेट आपको निकालते हुए दिख जाए। बाकी यहाँ से मोहम्मद सिराज है। अब लास्ट मैच में क्या था भाई, ऑस्ट्रेलिया का विकेट तो गिरा नहीं, तो आपको तीनों ही बॉलर विकेटलेस जाते हुए दिखेंगे। बट अगर उससे पहले की आप परफॉर्मेंस की बात करो तो सिराज का काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, शमी भी भाई अच्छी फॉर्म में रहा है ना पिछले चार पाँच मैच में। कुलदीप यादव ने भी कंसिस्टेंटली विकेट्स पिक किए और कुलदीप यादव को आप रख सकते हो अगर ये सेकंड बॉलिंग करता है तो, ठीक है, उस केस में। तो ये तो हो जाती है आज के लिए इंडिया की तरफ से प्लेइंग इलेवन। अब देखो पूरे ओवर इधर से कौन डालेगा, इंडिया के पास में प्रॉपर है छह बॉलर, उन्हीं से बॉलिंग कराई जाने वाली है। हार्दिक पांड्या, जडेजा, अक्षर पटेल, सिराज, शमी और यहाँ से कुलदीप यादव मिल गए, यही डालने वाले हैं आज के लिए पचास ओवर। आपसे सबसे अपना आठ से नौ ओवर की यहाँ से एक्सपेक्टेशन रख सकते हो, स्पेशली इन पाँच से। हार्दिक पांड्या हो सकता है भाई चार पाँच पर रुक जाए या उससे ज़्यादा भी डाल दे, हार्दिक पांड्या का कहना यहाँ से थोड़ा सा मुश्किल है। नई बॉल के साथ में शमी यहाँ से डालने वाला है, साथ में सिराज रहेगा। तो ये हो जाती है आज के लिए इंडिया की तरफ से प्लेइंग इलेवन। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से बात करें भाई ऑस्ट्रेलिया ने जो लास्ट मैच में चेंज किया ना, नथन एलिस लाए वो ग्लेन मैक्सवेल की जगह पर। आ, कैरी के बारे में हालांकि पहले मैच में झूठ बोला स्टीवन स्मिथ ने कि घर चला गया, बट खिलाया गया, इस मैच में भी खिलाया जाएगा। तो ये कुछ ऑस्ट्रेलिया के प्लेइंग इलेवन रह सकते हैं, जिसमें मिचेल मार्श और यहाँ से ट्रेविस हेड ओपन करते हुए दिखेंगे। दोनों लास्ट मैच में काफ़ी अच्छी इनिंग खेली थी। आ, बाकी यहाँ से स्टीवन स्मिथ बाईस रन है, लास्ट मैच में इन दोनों के अलावा किसी की बैटिंग नहीं आई। तो आप ये लास्ट टू लास्ट मैच के स्कोर देख रहे हो, स्टीवन स्मिथ बाईस, इक्कीस, नाइन्टी फोर, एटी काफ़ी सही चल रहा है। बाकी यहाँ से मार्नस लबुशन उतना कुछ खास नहीं कर पाए, बट ग्रैंड लीग में एक सी वी सी कर सकते हो, क्योंकि अगर ये टिक गया तो रन बना देगा, और वही दिक्कत है कि टिकता ही नहीं है बस ओडीआई में। सूर्य कुमार और लबुशन दोनों के साथ में एक ही दिक्कत है। कैरी की बात की जाए ठीक ठाक रहा है कैरी, बट यहाँ से आप आई थिंक लोकेश राहुल ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं, ज़्यादा सेफ पिक बनते हैं। इवन अगर कैरी को रखना चाहो तो रख सकते हो। बाकी कैमरन ग्रीन है, जीरो विकेट के साथ में रहते हैं। स्टोनिस की बात करें भाई पाँच रन और दो विकेट उससे पहले। देन यहाँ से सीन एबर्ट तीन विकेट के साथ में, स्टार्क पाँच विकेट पिछले मैच में निकाले, उससे पहले वाले मैच में तीन विकेट निकालते हुए कुल मिलाकर दो मैच में आठ विकेट निकाल चुका है स्टार्क। इस मैच में बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। सी वी सी अगर करना चाहो तो कर लेना, स्पेशली अगर ये फर्स्ट बॉलिंग करे तो आई थिंक वापस से इंडिया का टॉप ऑर्डर ये बिखेर सकता है, ठीक है। इंडिया की वही दिक्कत रही है अगेंस्ट लेफ्ट आर्म पेसर, पूरा टॉप ऑर्डर बिखर जाता है। बस आपको पता है कि मैं इतनी बार आपको बता चुका हूँ कि लेफ्ट आर्म पेसर को कैप्टन आपको करना ही करना है जब भी अगेंस्ट इंडिया वो खेलता है, चाहे कोई भी हो। इस मैच में भी कर लेना, इवन अगर स्मॉल लीग में जाना चाहो तो स्टार्क के साथ में जा सकते हो। आज के लिए भी दो से तीन विकेट की उम्मीद रख सकते हैं, पाँच वाली तो नहीं है हालांकि। बाकी जैम्पा भाई को मौका ही नहीं मिला दोनों मैच में, एक बार खुद की team ने बेकार किया, एक बार सामने इंडियन team इतनी जल्दी ऑल आउट हुई कि जैम्पा ने सिर्फ दो ओवर डाले थे। बाकी यहाँ से नथन एलिस दो विकेट के साथ में जाते हुए, नथन एलिस अभी तक अपने ओडीआई में विकेटलेस गया नहीं है। तो ये हो जाती है कुछ ऑस्ट्रेलिया की तरफ से प्लेइंग इलेवन। अब अगर इनके ओवर्स की बात करें कौन पूरे डालेगा कौन नहीं, इनके पास में भी काफ़ी सारे बॉलिंग ऑप्शन जो है यहाँ से अवेलेबल है। Cameron Green, Stoinis, Abbott, Starc, Zampa, Ellis. Mainly छः बॉलर से बॉलिंग कराई जा सकती है, बट स्टीवन स्मिथ का कुछ नहीं होता। बीच में शायद एक से दो ओवर मार्च के लिए चांस थोड़े कम ही रहेंगे मार्च के बॉलिंग करने के, जो हमने पहले दो मैच में देख लिया है।
तो यहाँ से कैमरन ग्रीन से हो सकता है भाई चार से पाँच ओवर डलवाया जाए। स्टोइनिस से लास्ट मैच में तो बॉलिंग नहीं कराई गई, बट इस मैच में कराई जा सकती है। बाकी सीन एबर्ट, स्टार्क, जैम्पा, एलिस, इनसे आप दस दस ओवर्स की उम्मीद कर सकते हो। बाकी जो बंटवारे में आया वो ग्रीन और स्टोइनिस के होंगे। तो ये हो जाती है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से प्लेइंग इलेवन। अब अगर इनके बेंच प्लेयर्स की हम बात करें तो देखो ऑस्ट्रेलिया के पास में डेविड वार्नर है, एस्टन एगार है, इंग्लिश है, मैक्सवेल अगर किसी को खिलाना चाहे तो, बट अभी हेड ने भी अच्छा कर दिया तो आई थिंक वार्नर के खेलने के भी चांस जो है थोड़े कम ही हो जाते हैं इस मैच में। बाकी बात करें अगर इंडियन team की तो इनके पास में ईशान किशन है जो हो सकता है थोड़े बहुत जो चांस मेरे को लग रहे हैं कि सूर्य कुमार यादव की जगह पर शायद इनको खिला लिया जाए, बट आई थिंक इंडिया वापस से स्काई के ऊपर ही भरोसा दिखाएगी। बाकी यहाँ से वॉशिंगटन सुंदर है जीरो दो जीरो एक तीन। आई थिंक लास्ट मैच में हेड को आउट करने के लिए तो वॉशिंगटन सुंदर की कमी यहाँ से ज़रूर खली थी। बाकी उसके बाद में उमरान मलिक है जिनका अभी तक का ओडीआई परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त रहा है जब से खेलना शुरू किया ओडीआई इन्होंने। शार्दुल ठाकुर ठीक ठाक है, अब एक मैच में दो ही ओवर डलवाए गए, उससे अगले मैच में बाहर कर दिया गया। बाकी युजवेंद्र चहल का भी रिसेंट फॉर्म अभी के लिए काफ़ी अच्छा है, इस ग्राउंड पर भी उन्होंने एक मैच में विकेट निकाले। देन यहाँ से आते हैं जयदेव उनादकट, मौका मिलने के चांस अब बिल्कुल जीरो हो गए इनके। रीज़न बड़ा ही सिंपल है कि इंडिया सीरीज़ नहीं जीती, अगर दूसरा मैच इंडिया जीत जाती तो अभी वाले मैच में इनको मौका ज़रूर मिलता। बाकी बात करें इस वेन्यू की तो इंडिया ने खेले भाई इस ग्राउंड पर तेरह मैच, सात जीते पाँच हारी है। वहीं ऑस्ट्रेलिया का रिकॉर्ड ज़्यादा बेहतर है इंडिया से, पाँच खेले चार जीते। बट एक और चीज़ बता दूं कि ऑस्ट्रेलिया ने जो सबसे अपना रिसेंट मैच खेला है ना वो अभी खेला था टू थाउजेंड सेवनटीन में, और उससे पहले जो मैच खेला है उन्होंने इस ग्राउंड पर वो खेला है नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में जाकर, ठीक है। तो वहीं किया वो चार मैच। बाकी बात करें अगर इस वेन्यू पर इंडियन team की तरफ से कौन जो परफॉर्म करता है आपको नजर आएगा। देखो रोहित शर्मा ने बहुत बड़ी इनिंग इस ग्राउंड पर कभी भी नहीं खेली है, कभी भी नहीं। उनका हाई स्कोर थर्टी सिक्स है, बट उन्होंने हर बार ना आप देखोगे थर्टी सिक्स बनाए हुए, ट्वेंटी एट यहाँ पर बनाए हैं, इक्कीस रन यहाँ पर बनाए, तो वो बीस तीस रन के आसपास उन्होंने हर बार इस ग्राउंड पर बनाए हैं भाई। एक बार भी ऐसा नहीं कि जल्दी आउट हो गया वो, ठीक है। आ, बाकी यहाँ से रविंद्र जडेजा इक्कीस रन एक विकेट शमी का है इस मैच में इंडिया वर्सेस वेस्ट इंडीज। दो हज़ार सत्रह वाले मैच में देखा जाए पांड्या के भाई वापस से तिरासी रन है, पांड्या ने इस मैच में दो विकेट भी निकाले। बाकी कुलदीप यादव के दो विकेट है, चहल के नाम यहाँ तीन विकेट आते हैं। और उसके बाद में इंडिया साउथ अफ्रीका का जो मैच हुआ था, रोहित शर्मा इक्कीस, विराट कोहली ने इस मैच में एक सौ अड़तीस बनाए थे, अक्षर पटेल हो गया था एक पर आउट। विराट कोहली के आपको वहाँ एक सौ अड़तीस दिख रहे हैं ना, यहाँ इस मैच में विराट कोहली जल्दी आउट हुआ था, ठीक है, और इस मैच में भी विराट कोहली जल्दी आउट हुआ था, ठीक है। तो ये दोनों मैच ऐसे रहे थे। बाकी उसके अलावा अगर बात की जाए ऑस्ट्रेलिया की, जो उन्होंने दो हज़ार सत्रह में मैच खेला था, वार्नर के पच्चीस थे उस मैच में, मैक्सवेल ने उनतालीस बनाए थे, दो विकेट स्टोइनिस के, एक विकेट उस मैच में जैम्पा का आया था। देन आते हैं नेक्स्ट निकल करके भाई वेन्यू लीडर्स आपके लिए कौन कौन से रहते हैं, कौन सा प्लेयर यहाँ पर अच्छा करता है। देखो ज़्यादा तो है नहीं क्योंकि भाई पिछले चार आ, पिछले दस साल में आज तक यहाँ पर सिर्फ चार ही ओडीआई मैच हुए। आ, तो विराट कोहली है सात मैच में टू एटी थ्री रन से चालीस का एवरेज है। आ, रोहित शर्मा है पाँच मैच में एक सौ दस एवरेज है ट्वेंटी टू का। बाकी उसके बाद में हार्दिक पांड्या है एक मैच में एटी थ्री और एटी थ्री का ही उनका एवरेज जो निकल कर आता है। तो ये कुछ हो जाते हैं हमारे वेन्यू लीडर्स। इससे रन्स ना ज़्यादा नहीं है, इससे फिर कम रन वाले हैं वो चालीस पचास रन वाले, तो वो देखकर ज़्यादा मतलब नहीं बनता है। स्पेशली सिर्फ इन्हीं दो प्लेयर का रिकॉर्ड देखो। बाकी एक प्लेयर ऐसा भी है जिसका एवरेज ना इस ग्राउंड पर हंड्रेड का है, सौ का एवरेज है। उस प्लेयर का नाम था एम एस डी, ठीक है। उन्होंने इस ग्राउंड पर काफ़ी ज़्यादा रन बनाए। बाकी अगर देखो हेड टू हेड Stats की बात की जाए, 145 मैचेस दोनों टीम्स के बीच में हो चुके हैं, जिसमें कि 54 जीते इंडिया ने, 81 जीते यहाँ से ऑस्ट्रेलिया ने। लास्ट मैच जीतकर ऑस्ट्रेलिया जो है वापस से थोड़ा सा आगे और बढ़ गई। बात करें अगर अपने head to head sorry head to head के रन्स की कि भाई किसने कितने बनाए, तो उसमें रोहित शर्मा ऑब्वियसली सबसे ऊपर है, 41 मैचेस में 2200 से ऊपर रन है, 60 का एवरेज है। ग्रैंड लीग के लिए एक परफेक्ट सीवीसी आप ट्राई कर सकते हो। बाकी स्मॉल लीग में भी रिस्क लेना हो तो जा सकते हो रोहित शर्मा के साथ में। बाकी विराट कोहली है 43 मैचेस में 2100 से ऊपर रन है उनके, 52 का उनका एवरेज है। स्टीवन स्मिथ ने तो एक ही मैच में बैटिंग की है, 19 मैच में अराउंड 45 रन, 60 का एवरेज है। वार्नर की बात की जाए 20 मैच में 990 रन है। मैक्सवेल 28 मैच में 921 रन और 36 का एवरेज है। उसके बाद में हार्दिक पांड्या अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया अच्छा करता है और उन्होंने इस ग्राउंड पर भी एक बार ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट में 83 रन, जैसा आपने पहले पिछले स्लाइड में देखा, बनाए हुए थे, ठीक है। बाकी वहीं पर दो विकेट भी निकाले थे, तो अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया अच्छा खेलता है पांड्या। 10 मैच में 506, 56 का एवरेज है। बाकी जडेजा है 27 मैच में 497, 24 का एवरेज। एंड then आता है के एल राहुल यहाँ से 10 मैच में 360 और 45 के एवरेज के साथ में। आ, तो ये तो हो जाते हैं कुछ हमारे हेड टू हेड लीडर्स जो आते हैं बैटिंग सेक्शन से निकल कर। अगर बॉलिंग की बात करें उसमें भाई कुल मिलाकर यही छः प्लेयर्स है जो विकेट्स निकालते रहते हैं बार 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 बार, ठीक है। आ, जैसा मोहम्मद शमी है 20 मैच में 32 विकेट के साथ में जो उन्होंने अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया निकाला है। जडेजा का थोड़ा अप एंड डाउन सा रहा है ना ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट में, 35 बॉल में 30 विकेट, सॉरी 35 इनिंग्स में 30 विकेट है। जैम्पा 18 इनिंग में 27 विकेट जरूर है, बट ये भी एडमिट करना पड़ेगा कि जैम्पा को इस सीरीज़ में विकेट निकालने का मौका यहाँ से मिला नहीं है। दोनों ही मैचेस में एक बार खुद की team ने कम स्कोर बनाया, एक बार इंडियन team ने कम बनाया, दोनों बार जैम्पा का घाटा हो गया इसमें। उसके बाद में देखो कुलदीप यादव है, बट एक चीज़ मैं यहाँ से क्लैरिफाई कर दूँ कि नाम ना थोड़े ऊपर नीचे लिखे हुए हैं, ठीक है। ये वाले जो रिकॉर्ड्स है वो स्टार्क के और ये वाला है कुलदीप यादव का, नाम ऊपर नीचे गलतियाँ हो जाती है छोटी मोटी कभी कभी, ठीक है। कुलदीप यादव 18 मैच में भाई 24 विकेट निकाले और मिचेल स्टार्क ने 15 मैचेस में जो 25 विकेट निकाल रखे अगेंस्ट इंडिया। बाकी चहल आते हैं भाई 9 मैच में 16 विकेट के साथ में। तो ये तो हो जाते हैं कुछ हमारे वेन्यू लीडर्स, सॉरी वेन्यू नहीं हेड टू हेड लीडर्स जो बॉलिंग सेक्शन से है। उसके बाद मैं प्लेयर बैटल की बात करूँ, बट एक गिव अवे का क्वेश्चन भी तो आपसे पूछ लेना चाहिए ना। तो गिव अवे का क्वेश्चन आज के लिए आपके कुछ ऐसा है कि रोहित शर्मा और साथ में जो स्टीवन स्मिथ रहेगा उसके आपको मात्र टोटल रन्स बताने कि दोनों के जो टोटल रन्स है वो कितने रहने वाले। तो फटाफट से मेरे को प्रेडिक्ट करके बता देना, कोई भी ये नहीं बोलेगा कि पिछला क्वेश्चन है, बस यही किसे बेटे क्वेश्चन है अभी के लिए, गिव अवे के थोड़े नए सोचेंगे आगे, बट अभी के लिए आपको यही बताना है कि रोहित शर्मा और साथ में जो स्टीवन स्मिथ है दोनों की जो टोटल रन्स है वो कितने रहने वाले। बाकी कमेंट को एडिट मत करना और साथ ही साथ मल्टीपल कमेंट्स करोगे तो भी आप डिस्क्वालीफाई हो जाओगे। जो विनर्स आएंगे वो आएंगे इंस्टाग्राम के ऊपर at the rate teams for in, Instagram का यूज़र नेम है, तो जल्दी से जाके वहाँ पर ना फॉलो कर लेना, ठीक है। आ, उसमें कोई भी देरी होनी नहीं चाहिए और रियल वाले पर फॉलो करना, कहीं फेक वगैरह पर पहुँच जाओ। 14 के फॉलोअर्स है, 600 से ज़्यादा पोस्ट डाली हुई है, रील वगैरह पोस्ट सब देखने को मिल जाएगी आपकी मेरी शक्ल के साथ में, तो वही फॉलो करना है, ठीक है। बाकी बात करें देखो एलेक्स कैरी, आ, ये अगेंस्ट कुलदीप यादव थोड़ा सा यहाँ पे फीका रहते हैं, फिफ्टी टू बॉल में चार बार आउट हो चुके हैं। शमी के अगेंस्ट में फिफ्टी फोर बॉल में दो बार आउट हुए। वैसे भी एलेक्स कैरी को पेस पसंद आती है।
ग्लेन मैक्सवेल अगेंस्ट शमी उनतालीस बॉल में तीन बार आउट हुए, कुलदीप यादव के अगेंस्ट में दो बार, जडेजा ने भी इनको दो बार आउट किया। Steven Smith against Shami 69 ball में तीन बार आउट हो चुके हैं। पांड्या तेईस बॉल में यहाँ से दो बार आउट कर चुके हैं स्टीवन स्मिथ को। David Warner against Mohammed Shami 69 ball में तीन बार आउट हो चुके हैं। एंड बाकी मार्कस स्टोइनिस है जो अगेंस्ट चहल तेरह बॉल में दो बार आउट हुए, शमी के अगेंस्ट में अच्छा खेले। बाकी लबुशन अगेंस्ट जडेजा 58 बॉल में यहाँ से दो बार आउट हुए और रन उतने नहीं बनाए। बात करें इंडियन team, बात करें Virat Kohli against Zampa one eighty one ball में चार बार आउट हो चुके हैं। स्टोइनिस के अगेंस्ट में सेवेंटी वन बॉल में दो बार आउट हुए। उसके बाद में KL Rahul against Ashton Agar तीन बार, अगेंस्ट जैम्पा तीन बार। मतलब ऐसा है कि लेग ब्रेक बॉलिंग के अगेंस्ट में थोड़ा सा दिक्कत है, बाकी थोड़ा सा स्लो लेफ्ट आर्म और थोड़ा इसको भी खराब खेलते हैं। बाकी इसके अलावा रोहित शर्मा अगेंस्ट जैम्पा तीन बार आउट हुए 89 बॉल में, स्टोइनिस के अगेंस्ट में 46 बॉल में दो बार आउट हुए, स्टार्क के अगेंस्ट में भी 62 बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। बाकी सूर्य कुमार यादव का तो कहानी खराब कर रखे स्टार्क ने, दोनों ही मैचेस में पहली पहली बॉल पर उनको आउट किया है। आ, बाकी यहाँ से शुभमन गिल है जो अगेंस्ट स्टार्क 18 बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। ठीक है, शुभमन गिल भी इस सीरीज में दो बार हो चुके हैं भाई। आ, बाकी रविंद्र जडेजा अगेंस्ट जैम्पा 68 बॉल दो बार विकेट, रन नहीं बनाए हैं। तो ये हो जाता है कुछ आज के लिए हमारे आज के लिए जो प्लेयर बैटल्स हैं सब चीज़ें रहेगी। बात करें अगर अपनी team की, क्योंकि आज के लिए हमारी जो Vision 11 की team है वो क्या रहती है, तो उसमें हमारे पास में केएल राहुल, बैटर सेक्शन में विराट कोहली है, स्टीवन स्मिथ है और उसके बाद में मार्श एंड रोहित शर्मा है। देखो चार जो बैटर है ना, ये आई थिंक यही चार जो है सेफ बनते हैं। अपन देखा होगा अपने तीनों मैचेस में यही इनको पिक किया है। आई थिंक यही चार जो है सेफ है आज के लिए। अगर आप कोई भी चेंज वगैरह करना चाहो तो आप स्टीवन स्मिथ की जगह पर या फिर रोहित शर्मा की जगह पर आ, किसी और को रख सकते हो, जैसे लबुशन वगैरह हो गया, बट I don't think कि उतने ज़्यादा सेफ ये बनेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में जडेजा है, पांड्या है, मार्कस स्टोइनिस को यहाँ से मैंने मिस किया है। बाकी बॉलर सेक्शन में शमी है, एबट है, सिराज है और स्टार्क है। कुलदीप यादव या फिर किसी और स्पिनर को अगर आप पिक करना चाहो तो कर सकते हो, जैसे अक्षर पटेल वगैरह, बट उसके लिए आपको सिराज या शमी में से किसी एक के ऊपर रिस्क लेना पड़ेगा, क्योंकि सीन एबट के चांसेस है कि भाई शुरुआत में किसी एक की विकेट निकाल ले शुभमन गिल या फिर यहाँ से रोहित शर्मा की, या फिर डेथ बॉलिंग में इनके विकेट निकालने के हाई चांसेस बनेंगे। ठीक है, बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन, कैप्टन हमने किया इस मैच में विराट कोहली, थोड़ा सा भरोसा दिखाना, डिसाइडर मैच है। बट एक चीज़ और याद रखना कि रोहित शर्मा भी ना डिसाइडर मैच जब भी होता है अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, अच्छा करता है। एक बार उसने 209 रन बना दिए थे, एक बार फ्लॉप हुआ था चार रन, एक बार 50 से ऊपर थे और एक बार आई थिंक सेंचुरी मारी थी। तो रोहित शर्मा डिसाइडर मैच में ठीक ठाक खेल लेता है। तो अगर आपको ओवरऑल रिस्क लेना हो कि भाई अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया भी अच्छा खेलता है, डिसाइडर मैच में भी अच्छा खेलता है, बस इस वेन्यू पर थोड़ा सा फीका रहता है, आ, बिल्कुल फ्लॉप भी नहीं, ठीक ठाक से रन बना देता है, आ, तो कर सकते हो रोहित शर्मा को कैप्टन। ठीक है, आ, बाकी उसके अलावा वाइस कैप्टन मैंने किया है यहाँ से मिचेल स्टार्क को कि दो तीन विकेट अगर वापस से निकाल ले तो, बाकी अगर वाइस कैप्टन जाना हो तो स्टीवन स्मिथ भी एक ऑप्शन आपके पास में रहेंगे। तो ये हो जाती है team एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हुआ है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंड जो बेल नोटिफिकेशन है उसको भी प्रेस करना ताकि आप आगे जाकर कोई भी जो मैचेस की वीडियोज़ है बिल्कुल भी आप मिस ना कर पाओ। और हाँ, Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। सभी जो टीम्स है, अपडेट्स है, गिव अवेज है, आपको वहीं देखने को मिलते हैं, तो मिस बिल्कुल नहीं करना है। बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।